हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMAN CHEMISTRY में। और आज हम अपने क्लास को आगे बढ़ाते हुए rate constant पर जो इफेक्ट करने वाले फैक्टर्स थे उसमें हम आज टेम्परेचर की बात करने वाले हैं पर्टिकुलरली, ठीक है, कि टेम्परेचर किस तरीके से rate constant या रेट को अफेक्ट करता है उस चीज़ की बात करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मान लीजिए रेट का अगर हम कैलकुलेशन लिखते हैं तो रेट इज इक्वल टू हम लिखते हैं के इंटू रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन टू द पावर जो भी होगा एन, यानी कि ऑर्डर जो भी हो, ठीक है। तो यानी कि देख सकते हो कि अगर rate constant किसी भी तरीके से मान लो डबल हो जाए तो रेट भी डबल हो जाएगा, rate constant ट्रिपल हो जाए तो रेट भी ट्रिपल हो जाएगा। मतलब कि अगर rate constant बदलता है किसी रिएक्शन का तो ऑटोमेटिकली है कि रेट भी हमारे उस रिएक्शन का चेंज हो ही जाएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहां पर, तो टेम्परेचर का rate constant पर जो इफेक्ट होता है उस चीज को दिखलाने के लिए समझिएगा यहां पर एक इक्वेशन आया है जिसका नाम है Arrhenius equation, ठीक है। यहां पर एक बहुत बड़ी बात है जो कि आपको पिछले क्लास में भी बताया गया था कि अगर हम टेम्परेचर को 10 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करते हैं किसी रिएक्शन में तो वहां पर उस रिएक्शन का rate constant या तो डबल भी हो जाता है और मे बी ट्रिपल भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है टेम्परेचर कॉफिशिएंट पर। मान लीजिए हमारे पास एक रिएक्शन है, ये रिएक्शन मान लो कि ए प्रोडक्ट के रूप में यहां पर बी दे रहा है, ठीक है। यहां पर rate constant के वन था, ये टी टेम्परेचर था, टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब मान लीजिए इस रिएक्शन में करते क्या है, टेम्परेचर को हम बढ़ा देते हैं T plus ten degree Celsius कर देते हैं इसके टेम्परेचर को। तो मान लीजिए rate constant यहाँ कितना हो गया, के टू हो गया। तो प्यारे बच्चों यहां पर जो के वन से के टू हुआ है यहां पर rate constant, ये आइदर आपका डबल भी हो सकता है, यानी कि के टू बाई के वन का मान जो है आपका टू भी हो सकता है, या मे बी कितना हो सकता है, थ्री भी हो सकता है। और इसी चीज को हम लोग बोलते हैं टेम्परेचर कॉफिशिएंट। क्या बोलते हैं, टेम्परेचर कोफिशिएंट, टेम्परेचर कोफिशिएंट इसको कहा जाता है। यानी कि K2 और K1 का जो रेशियो आएगा ये 2 या 3 हो सकता है। दैट मींस rate constant आपका डबल या ट्रिपल हो सकता है after increasing, increasing the temperature by 10 degree Celsius. तो यहां पर जो, जो भी 2 या 3 आएगा रेशियो का वैल्यू, उसे हम लोग टेम्परेचर कॉफिशिएंट कहेंगे। यानी कि आप देखो यहां पर अगर टेम्परेचर कॉफिशिएंट 2 होता है माने rate constant डबल हो रहा है, टेम्परेचर कॉफिशिएंट अगर 3 होता है तो rate constant ट्रिपल हो रहा है। समझो यहां पर कि ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए कोई रिएक्शन है, आ, कोई रिएक्शन यहाँ पर है, मान लो उसका जो है ना यहाँ पर rate constant के है, ठीक है, rate constant 10 डिग्री सेल्सियस पर यहाँ पर मान लो ए से बी में प्रोडक्ट बन रहा है और rate constant के है, ठीक है। तो उसी रिएक्शन में अगर हम इस बार टेम्परेचर 10 के बदले अगर 20 डिग्री सेल्सियस ले लेते हैं तो हमारा rate constant इस बार जो है मे बी टू के हो सकता है। अगला हम 10 डिग्री सेल्सियस और बढ़ाते हैं यहाँ पर, तो ए से अब की बार जो बी बनेगा 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कर देते हैं, तो rate constant यहाँ पर टू के था, अब इससे हम 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिए हैं तो अब इसका डबल हो जाएगा या ट्रिपल हो जाएगा, मान लो सिक्स के भी हो सकता है, ठीक है, या फोर के भी हो सकता है। That means rate constant हमारा डबल या ट्रिपल कुछ भी हो जाएगा। अगर यहाँ से हम, यहाँ से हम और अगर 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दे, 40 डिग्री सेल्सियस कर दे टेम्परेचर को, तो इसका डबल हो जाएगा, that means twelve के हो जाएगा या ट्रिपल हो जाएगा, यानी कि एटीन के इसका rate constant में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा rate constant का टेम्परेचर पर इफेक्ट है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जो हमारा टेम्परेचर कॉफिशिएंट है वो कैसे डिफाइन है। तो टेम्परेचर कॉफिशिएंट हमारा डिफाइंड है यहाँ पर, temperature coefficient T C is equal to या तो K two by K one कर लो तो जो वैल्यू आएगा वो टेम्परेचर कॉफिशिएंट कहलाएगा, या फिर यहाँ पर T plus ten degree Celsius divide में टी। कहने का सेंस ये हुआ कि, अ, rate constant जो T plus ten degree Celsius पर होगा, ठीक है, और rate constant जो टी डिग्री सेल्सियस पर होगा, ये जो है इसका रेशियो, यानी कि टी प्लस टेन पर rate constant कितना माने हैं, के टू मान लिया है यहाँ पर, टी डिग्री सेल्सियस पर rate constant कितना माना हुआ है, के वन माना हुआ है। तो बढ़ाए हुए टेम्परेचर पर rate constant बटे ओरिजिनल टेम्परेचर पर rate constant का जो वैल्यू होगा वही जो है टेम्परेचर कॉफिशिएंट कहलाएगा, जो किसी रिएक्शन के लिए 2 भी हो सकता है या 3 भी हो सकता है। तो आप लोग इस छोटे से मैथमेटिकल टर्म्स को आप लोग नोट कर लोगे, टेम्परेचर कॉफिशिएंट तक आप लोग नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं अब Arrhenius equation पर। तो प्यारे बच्चों, हम लोग अपने टॉपिक पर आते हैं, नाम है इसका Arrhenius equation. Arrhenius ने टेम्परेचर और rate constant पर जो इफेक्ट होता है, यानी कि जो रिलेशन होता है टेम्परेचर का rate constant से जो रिलेशन होता है, साथ ही साथ एक्टिवेशन एनर्जी के भी टर्म में जो rate constant का रिलेशन होता है, इन सभी कंबाइंड रिलेशनशिप को उन्होंने जो है एक इक्वेशन से रिप्रेजेंट किया, जिनको हम लोग Arrhenius equation बोलते हैं। और ये Arrhenius equation K is equal to A into E to the power minus E A by R T, इस चीज से इंडिकेट किया गया था, ठीक है। जिसमें कि आप यहां पर इंट्रोड्यूस कर ले पहले कि जो हमारा K है वो हमारा rate constant है, ये हमारा rate constant है, ये इंटीग्रेटेड rate constant है, ठीक है। A जो है उसको Arrhenius constant आप कह सकते हो, Arrhenius constant बोल सकते हो, या इसी को फ्रीक्वेंसी फैक्टर बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी फैक्टर बोलते हैं, ठीक है, या इसी को जो है टेम्परेचर कॉफिशिएंट भी बोल सकते हैं, या इसको प्री एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट बोल सकते हैं, प्री एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट, ठीक है। तो कई सारा यहां पर नाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ई ए की बात करें तो ई ए हमारा यहां पर एक्टिवेशन एनर्जी है, ई ए हमारा एक्टिवेशन एनर्जी है, और आर हमारा गैस लॉ कांस्टेंट है, आर गैस लॉ कांस्टेंट है, जिसका मान आप लोग जानते ही हैं zero point zero eight two one litre ATM per mole per kelvin होता है, या zero point zero eight three litre barometer per mole per kelvin होता है, या eight point three one four joule per mole per kelvin होता है। तो यहाँ पर कई सारे मान होते हैं आर के, जिसको स्टेट्स ऑफ मैटर में बताया गया था। और ये जो टी है प्यारे बच्चों, ये टी है आपका एब्सोल्यूट टेम्परेचर। एब्सोल्यूट टेम्परेचर माने हो गया इसका केल्विन में जो टेम्परेचर होगा जिस पर रिएक्शन हो रहा होगा केल्विन में, उस टेम्परेचर को रिप्रेजेंट करके तब टी के प्लेस पर लगा देना है, ठीक है प्यारे बच्चों। यही हमारा Arrhenius equation है। इसके प्रूफ के बारे में हम जानेंगे कि ये आखिर ये इक्वेशन आया कहां से। यूट्यूब पर आपको प्रूफ बहुत ही कम जगह पर आपको मिलेंगे, ठीक है, बुक्स में भी प्रूफ इसके नहीं रहते हैं, बट आप, आपको हम यहाँ पर प्रूफ दिखाएंगे कि Arrhenius equation को कैसे प्रूफ किया जाता है, ठीक है। अब सबसे पहली बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर हम कुछ बातें अगर देखते हैं तो K is equal to A into, ये E का पावर निगेटिव है, इसका मतलब रेसिप्रोकल में हो जाएगा, यानी कि वन बाय लिख सकते हैं इसको E to the power E A बटे आर टी, क्या लिख सकते हैं। अब देखो यहां पर टेम्परेचर के मान को अगर बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर पावर में नीचे बैठा हुआ डिनोमिनेटर में है, तो पूरे पावर का मान डिक्रीज होगा, पूरे पावर का मान डिक्रीज होगा तो नीचे वाला ये पूरा पूरा चीज का मान डिक्रीज होने लगेगा। और ये चूंकि इनके डिनोमिनेटर में है, अगर ये चीज डिक्रीज होता है तो ये पूरा का वैल्यू इंक्रीज करने लगेगा, नहीं करेगा। अगर नीचे में मान लो कि इसका वैल्यू पांच था तो वन बाय फाइव था जीरो पॉइंट टू, अब मान लो कि इसका वैल्यू घट के टू हो गया तो one by two zero point five हो जाएगा, मान तो बढ़ गया। यानी कि टेम्परेचर के बढ़ाने से ये पूरा घटेगा और ये पूरा बढ़ जाएगा, और जब ये पूरा बढ़ जाएगा तो rate constant भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसका मतलब स्पष्ट हो गया कि टेम्परेचर बढ़ाने से rate constant के मान में बढ़ोतरी होती है। लेकिन याद रहिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है कि बढ़ोतरी। देखो ग्राफ जो होगा एग्जाम में वो ग्राफ आपको इस रूप में भी दिया हुआ रहेगा। मान लो कि के का ग्राफ अगर टी के रिस्पेक्ट में देखें तो यहाँ पर ये के rate constant है और ये जो टी है आपका टेम्परेचर है, तो आपको ग्राफ ऐसा भी दिया हुआ रहेगा और ग्राफ आपको के वर्सेस टी का ग्राफ जो है आपको कुछ ऐसा भी दिया हुआ रहेगा। तो प्यारे बच्चों अगर हम देखें यहाँ पर तो ये जो स्ट्रेट लाइन ग्राफ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाले का ग्राफ होता है। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो यहाँ पर है नहीं के टी का। यहाँ पर क्या है कि टी के मान के बढ़ने से के के मान में बढ़ोतरी होती है, बट टी का मान जब थोड़ा सा इंक्रीज करता है तो टी के मान जब टेम्परेचर शुरुआत में इंक्रीज करता है तो rate constant धीरे धीरे इंक्रीज करता है, और जब टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा इंक्रीजिंग होने लगता है तब धीरे धीरे rate constant की बढ़ने का रफ्तार भी क्या होता है, बढ़ने लगता है। समझे? तो जैसे कि चाय बनती है तो टेम्परेचर शुरू में बढ़ाते हो तो शुरू में चाय बनने की रफ्तार भी धीमी धीमी सी बढ़ती है, और बाद में जो है ना जब टेम्परेचर बहुत ही अधिक बढ़ जाता है तो वह चाय के बनने की रफ्तार भी क्या होती है, और ज्यादा बढ़ जाती है। तो rate constant जो होता है ना वो टेम्परेचर की इंक्रीजमेंट के साथ में पहले स्लोली इंक्रीज करता है और फिर बाद में जो है ना बहुत ही फास्ट इंक्रीज करते जाता है। तो ये ग्राफ आपका Arrhenius equation के लिए के वर्सेस टी का ये ग्राफ सही है, ये ग्राफ क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। तो आप इक्वेशन और उसके सही ग्राफ और ये उसके इंट्रोडक्शन के नोट्स को आप लोग पहले छाप लीजिए बढ़िया से। प्यारे बच्चों हम बात करने वाले हैं Arrhenius equation की प्रूफ की, ठीक है। तो इसके पहले आप लोग समझिएगा, आप लोग जानते ही होंगे कि कुछ रिएक्शन रिवर्सिबल नेचर के होते हैं, जिसमें कि ये ए मान लो कि बी में ये कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है इस तरफ की रिएक्शन के लिए, और इस तरफ के लिए ये हो जाएगा रिएक्टेंट और ये हो जाएगा प्रोडक्ट। मान लिया जाए कि इसका ये इधर का rate constant K1 है और ये rate constant K2 है, माना कि K1 हो गया फॉरवर्ड रिएक्शन का rate constant और K2 हो गया आपका बैकवर्ड रिएक्शन का rate constant, ठीक है। तो इसमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kc क्या होता है, Kc क्या होता है, फॉरवर्ड का rate constant divided by backward का rate constant K1 by K2 होता है Kc इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, यानी कि जो रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर रीच करेगा तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kc का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, rate constant of forward reaction divided by rate constant of backward reaction. दोनों तरफ के रिएक्शन के rate constant का रेशियो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कहलाता है। तो प्यारे बच्चों जब ये रिएक्शन में ए बी में कन्वर्ट होता होगा या बी ए में कन्वर्ट होता होगा, तो ये मान लो कि ए बी में कन्वर्ट हुआ तो इसको कुछ एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी इसी सिस्टम से लेगा, ठीक है। अब मान लो कि बी ए में कन्वर्ट हुआ तो फिर एनर्जी वो लॉस करेगा, तो ए जो बी में कन्वर्ट होता है और बी जो ए में कन्वर्ट होता है तो एक एनर्जी लॉस करता है, दूसरा एनर्जी कंज्यूम करता है, माने एनर्जी में यहाँ कुछ ना कुछ चेंज आती जा रही है, जिसके कारण से रिएक्शन का रेट मेंटेन रहता है। अब समझ लीजिए यहाँ पर कि ये जो एनर्जी में जो चेंज हो रही है उसके मुताबिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पर जो प्रभाव पड़ता है, यानी कि एनर्जी चेंज पर जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वेरिएशन होता है, उससे संबंधित वांट्स हॉफ ने एक लॉ दिया था, एक अपना इक्वेशन दिया था, जिनको हम लोग वांट्स हॉफ इक्वेशन के नाम से समझते हैं। याद रखिएगा, वांट्स हॉफ, वांट्स हॉफ इक्वेशन उन्होंने दिया था, वांट्स हॉफ ने क्या दिया था, तो था D L N K C, D मैंने डिफरेंशिएशन हो गया, किसका डिफरेंशिएशन, तो एल एन के सी का डिफरेंशिएशन, यानी कि के सी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, एल एन लॉगरिथमिक फंक्शन है, ठीक है ना। बाय डी टी, किसके रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन हो रहा है, टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है, is equal to delta E माने energy change by R T square. R हो गया गैस लॉ कांस्टेंट, टी हो गया एब्सोल्यूट टेम्परेचर। ये इक्वेशन था वांट्स हॉफ का इक्वेशन, ठीक है ना। डेल्टा ई हो गया change in energy, final minus initial करते हैं, और किसी भी रिएक्टेंट के लिए अगर बात करेंगे तो एनर्जी हमेशा घटती जाती है, इसलिए पहले एनर्जी ज्यादा होती है, E one minus E two करेंगे, यानी कि डेल्टा ई और सभी में डेल्टा अगर लग जाए तो हम लोग डेल्टा एक्स लिखा हुआ रहता है तो X two minus X one करते हैं। लेकिन एनर्जी केस में क्या होता है कि पहले किसी पार्टिकल की एनर्जी प्रोसेस के पहले ज्यादा होती है, प्रोसेस खत्म होने के बाद उसकी एनर्जी घट जाती है, जिसके कारण से जो चेंज इन एनर्जी निकालेंगे वो first energy minus second energy ही करना पड़ता है, बड़ा माइनस छोटा करने के लिए E one minus E two यहां पर लेंगे। तो प्यारे बच्चों यहीं से हम लोग आगे बढ़ेंगे, यहीं से आर्हेनियस के इक्वेशन की प्रूफ की तरफ आगे बढ़ेंगे। आप लोग यहां से स्टेप बाय स्टेप देखते जाइएगा। तो यहां से डी एल एन के सी का मान हम क्या लिख सकते हैं, तो बोलोगे sir K one by K two लिख सकते हैं आप। तो यहां लिख देते हैं के वन बाय के टू, ठीक है, डिवाइड कर दी यहां पर डी टी से, और यहाँ डेल्टा ई का क्या वैल्यू हो गया, E one minus E two, अब बटे क्या हो गया यहाँ पर आर टी स्क्वायर हो गया। यहां तक आप भी नोट कर लीजिए। अब यहां से आप लॉग का फॉर्मूला जानते हैं कि लॉग के अगर अंदर में m बटे एन रहे तो वो log m minus log n के रूप में टूट जाता है। तो यहां से हम अगर आगे बढ़ाएं तो यहां से हम लिख सकते हैं d लिख देंगे और एक ब्रैकेट डाल दिए, यहां पर लिख दिए L N K one minus L N K two, अब बाय हो गया यहां पर डी टी, और इस साइड क्या है यहां पर E one minus E two बटे आर टी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहां पर, यहां पर हम इसको अलग-अलग तोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा D L N K one by D T, ठीक है। अब माइनस क्या हो जाएगा फिर से D L N K two, D L N K two by D T हो जाएगा ना, और इधर क्या हो जाएगा, इसको भी तोड़ देंगे तो हो जाएगा ई वन बटे आर टी स्क्वायर माइनस इधर हो जाएगा ई टू बटे R T square. क्या होगा यहां पर? इतना दूर आपको समझ में आ गया। अब मैथमेटिक्स का एक लॉ उठाते हैं प्यारे बच्चों। मैथमेटिक्स का लॉ कहता है कि अगर दो चीज का डिफरेंस, ये देखो ये A minus B C minus D, अगर दो चीज का डिफरेंस सामने वाले किसी दो चीज के डिफरेंस के बराबर हो जाए तो इक्वेटिंग करने पर हम इसको इसके बराबर लिख सकते हैं और इसको इसके बराबर लिख सकते हैं। यानी कि अगर x माइनस वाई बराबर a माइनस बी हो जाए तो हम लिख सकते हैं x is equal to a, y is equal to b, ठीक है ना। तो यहां पर लिखेंगे on equating, on equating both side, अगर दोनों साइड को हम इक्वेट करें तो यहां पर लिख सकते हैं D L N K one by D T is equal to लिख सकते हैं ई वन बटे आर टी स्क्वायर, इसको इक्वेशन वन मान लेंगे। Similarly D L N K two by D T is equal to हम लिख सकते हैं यहां पर ई टू बटे आर टी स्क्वायर, इसको इक्वेशन टू लिख लेते हैं। और प्यारे बच्चों यही जो इक्वेशन वन और टू है ये कहलाता है general form of Arrhenius equation, और यहीं पर दोनों में से किसी एक इक्वेशन को लेंगे और हम लोग Arrhenius equation के प्रूफ की तरफ हम लोग चल देंगे। समझे बात को? तो यहां तक आप लोग नोट कर लीजिए और यहां तक कोई दिक्कत होगा तो कमेंट में जरूर बताइएगा या हमें आप व्हाट्सएप करके बता दीजिएगा सर इस लाइन में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यहाँ तक तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम अभी फिलहाल नहीं होगा। अब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे, डिफरेंशिएशन के फॉर्म को हटाएंगे, अपने आप सारा रिजल्ट आपके सामने में आ जाएगा, ठीक है। वीडियो को जरूरी नहीं कि एक बार ही देखें, अगर एक बार में देखने से आपको किसी पॉइंट में, अ, थोड़ी सी दिक्कत आ गई तो आप दस सेकंड पंद्रह सेकंड बैक जाकर के फिर से उस पॉइंट को समझने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक बार भी देखने से, यहाँ तक कि यार कभी-कभी हम लोग मूवी वूवी देखते हैं तो उसमें भी कभी-कभी हम लोग प्रीवियस, अ, सीन को फिर से देखने के लिए हम लोग बैक कर लेते हैं कि क्या हुआ कहानी में, थोड़ा सा कंफ्यूज कर गए, तो वहां पर हम लोग समझने के लिए फिर से बैक कर लेते हैं। तो उसी तरह से आप यहाँ पर पढ़ाई में क्यों नहीं कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं। तो ठीक है, आप यहाँ तक लिख लिए, यहाँ पर general form of Arrhenius equation तक लिख लीजिएगा और लिख लीजिएगा कि इक्वेशन वन and two are called the general forms of Arrhenius equation, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर किसी एक इक्वेशन से चलेंगे तो किसको ले लें, वन को की टू को, किसी को भी ले सकते हैं। चलिए वन से ही हम लोग शुरू करते हैं क्योंकि जैसा वन को लेंगे वैसा ही टू का आंसर आएगा, बाद में दोनों का ही लिखेंगे हम लोग, ठीक है। चलते हैं वन को लेकर के आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों यहां पर लिखते हैं हम लोग फ्रॉम इक्वेशन वन, क्या था वन में, वन में था हमारे पास D L N K one by D T is equal to E one बटे आर टी स्क्वायर। सबसे पहले जो हम लोग इस डी टी को उधर भगा देते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर यह हो जाएगा D L N K one is equal to E one बटे R T square into D T हो जाएगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ एनर्जी जो है किसी रिएक्टेंट की, वो एनर्जी तो कांस्टेंट रहती है भाई। मान लो कि कोई रिएक्टेंट है, उसको फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए एक्टिवेट होने के लिए। रिएक्शन में हर एक टाइप के रिएक्टेंट की अलग अलग अपनी अपनी एनर्जी होती है जो कांस्टेंट होती है। मान लीजिए दस जूल, पंद्रह जूल, कुछ ना कुछ कांस्टेंट होगी। और जाहिर सी बात, हम आर की बात करें तो आर भी हमारा एक कांस्टेंट है। यहाँ पर वेरिएशन केवल होगा टेम्परेचर का, किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में। टाइम बदलते जाएगा, टेम्परेचर चेंज होते जाएगा। तो यहाँ पर टाइम का हम लोग जो भी करेंगे डिफरेंशिएशन उड़ाएंगे तो इंटीग्रेशन करना होगा, तो टाइम का टेम्परेचर का इंटीग्रेशन करेंगे हम लोग टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले डिफरेंशिएशन फॉर्म को हटाने के लिए हम लोग इंटीग्रेट करेंगे, तो दोनों साइड इंटीग्रेशन करने पर देखते हैं हम लोग, यहाँ पर हो जाएगा डी एल एन के वन, यहाँ पर हो जाएगा ई वन बटे आर तो आ जाएगा बाहर, अंदर में क्या बच जाएगा one by T square into हो जाएगा आपका डी टी यहाँ पर। अब यहाँ पर देख लीजिए, हम एक फॉर्म तैयार करने वाले हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पर कि अगर आपके पास देखिए x to the power n का इंटीग्रेशन करें हम x के रिस्पेक्ट में, तो ये हो जाता है x to the power n plus one बटे n प्लस वन। जस्ट यहाँ पर अगर वन बाय टी स्क्वायर है, इसका अगर हम इंटीग्रेशन करें तो वन बाय टी स्क्वायर क्या ले सकते हैं हम लोग, t to the power minus two लिख सकते हैं ना। अब t to the power minus two का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, t का power minus two plus one बटे माइनस टू प्लस वन, तो t का पावर हो जाएगा माइनस वन बटे माइनस वन। ये माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये माइनस यहाँ आ जाएगा, और t to the power minus one को आप क्या लिख सकते हैं, वन बाय टी लिख सकते हैं। यानी क्या आ गया इंटीग्रेशन यहाँ पर, वन बाय टी आ गया। तो यहाँ पर क्या होगा, डिफरेंशिएशन से इंटीग्रेशन कैंसिल हो गया, खत्म। क्या बचेगा यहाँ पर, एल एन के वन बचेगा बराबर, यहाँ ई वन बटे आर रह गया, और ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर ये हो गया माइनस वन बाय टी, ये हो गया आपका इसका इंटीग्रेशन, और इस इंटीग्रेशन के बाद भी कुछ ना कुछ कांस्टेंट आया होगा, और इस इंटीग्रेशन के बाद भी कुछ ना कुछ कांस्टेंट आया होगा, जिसको हमने आर्बिट्रेरी कांस्टेंट का नाम दिया था। दोनों ही कांस्टेंट मिलाकर के एक कांस्टेंट आर्हेनियस ने ले लिया एल एन ए के रूप में, क्योंकि कांस्टेंट है तो कांस्टेंट किसी भी फॉर्म में हम ले सकते हैं, के लीजिए, सी लीजिए, कुछ भी ले सकते हैं। तो आर्हेनियस ने एल एन ए के रूप में कांस्टेंट लिया, जिसको logarithmic form of Arrhenius constant बोलते हैं। इसी को इंटीग्रेशन कांस्टेंट भी कह सकते हैं, इसी को आर्बिट्रेरी कांस्टेंट भी आप कहते हैं। ये माना गया कांस्टेंट है, ये कोई कांस्टेंट है, इसका मान कुछ भी हो सकता है, हर जगह अपना अपना इसका मान कुछ ना कुछ होगा। समझे बात को।
तो ये कांस्टेंट आ गया यहाँ पर। लॉगरिथमिक फॉर्म में कांस्टेंट लेने का इसका रीजन ये था कि ये भी लॉग के फॉर्म में है, ये भी लॉग के फॉर्म अगर ले लेते हैं और इसको भी लॉग के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, तब जाकर के आराम से हम लोग लॉग का सॉल्यूशन आराम से करके फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने एल एन ए ही लॉगरिथमिक फॉर्म में कांस्टेंट लिया था। प्यारे बच्चों, एक फॉर्मूला अभी आपको और हम दिखलाने जा रहे हैं। आप में सब लोग जानते हो कि एल एन के बेस में ई होता है, तो एल एन ई का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब देखिए यहां पर एल एन ई का पावर अगर एक्स रहे तो आप लॉग के फॉर्मूला जानते हो कि ये m का पावर n है तो ये n उतर जाएगा पीछे में, x into L N E हो जाएगा और x into L N E तो वन हो जाएगा, कितना हो गया, x हो गया। यानी कि आप x को एल एन ई लिख करके ऊपर में बैठा सकते हैं आराम से। यानी कि अगर हमें आम लिखने के लिए कहा जाए तो हम लिख सकते हैं L N E to the power आम, क्योंकि ये आम फिर से आ जाएगा इधर, एल एन ई का मान वन हो जाएगा, कहानी खत्म हो जाएगा। यानी इस रूप में लिख सकते हैं। अब बोलोगे सर ऐसा करेंगे क्यों? करेंगे इसलिए ताकि ये भी लॉग के फॉर्म में है, ये भी लॉग के फॉर्म में है, तो ये पूरा का पूरा टर्म भी लॉग के फॉर्म में आ जाए। तो पहले इस टर्म को हम सही ढंग से व्यवस्थित कर लेते हैं। तो यहां पर ये क्या हो जाएगा, एल एन के वन बराबर ये हो जाएगा माइनस ई वन बटे आर टी, ठीक है, अब प्लस एल एन ए हो गया। अब चलिए हम लोग इस साइड चलते हैं और इधर देखते हैं क्या का काम करना है। तो प्यारे बच्चों, इस पूरे को हम आम मान लेते हैं, पूरे को हम आम मान लेंगे, ठीक है ना। तो यहां पर ये हो जाएगा, देखिएगा यहां पर एल एन के वन, ठीक है, इज इक्वल टू, इस पूरे को आम मान लेंगे तो हम एल एन ई लिख देते हैं फालतू में, आ, इसके पूरे ऊपर में माइनस ई वन बटे आर टी लिख सकते हैं ना, क्योंकि ये फिर से उतर जाएगा, एल एन ई का मान वन हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, कहानी खत्म सब कुछ का। अब प्लस यहां पर क्या हो जाएगा, एल एन ए हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर, अब पूरे देखिए यहां पर एक फॉर्मूला बन जाएगा एल एन के वन बराबर, देखिए ये एल एन के बगल में ये e to the power minus E one बटा आर टी है, जो भी है, इस पूरे को एम मान लीजिए। अब प्लस एल एन के बाद में यहां पर एन है, तो L N M plus L N N क्या होता है, ए को एल एन हो जाएगा, ये जो प्लस का फॉर्म है ये मल्टीप्लाई के टर्म में टूट जाएगा, ये माना कि एम गुना एन हो जाएगा, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर ए गुना e to the power minus E one बटे आर टी। अब तो आपको भली बात ही पता है कि अगर दोनों साइड हम एंटी लॉग लेते हैं तो एंटी लॉग दोनों साइड लेने पर इधर से भी लॉग एंटी लॉग कैंसिल, इधर से भी लॉग एंटी लॉग कैंसिल, मतलब कि दोनों तरफ से लॉग कैंसिल हो जाएगा। On taking, on taking anti log on both side, अगर दोनों साइड हम एंटी लॉग लेते हैं तो दोनों साइड का लॉग खत्म हो जाएगा, बचेगा आपका K one is equal to A into E to the power minus E one बटे आर टी, ठीक है। और इसी प्रकार से अगर आप यहाँ के टू वाला यानी कि इक्वेशन टू लेके चलते तो आपको मिलता K two is equal to E into A into E to the power minus E two बटे आर टी मिलता। क्या बात सही है यहाँ पर? यानी कि आप अगर के टू लेके चलते तो ये मिलता और के वन लेके चले तो आपको ये मिल गया। तो देखो यहाँ पर यही हमारा Arrhenius equation है। बट ध्यान दीजिए यहाँ पर हमारे पास के वन और के टू लेके हम यहाँ चले थे, लेकिन अगर हमारे पास सिंगल स्टेप रिएक्शन हो, मान लो अगर हमारे पास ए डायरेक्टली कन्वर्ट हो रहा हो बी में, अब ठीक है, ये रिएक्टेंट हो, ये प्रोडक्ट है, और इसमें जो रिएक्टेंट को एक्टिवेट करने में जो एनर्जी यहाँ पर लग रही है, मान लीजिए ये एनर्जी हमारे पास जो है ना, ये एनर्जी सप्लाई जो कर रहे हैं वो एक्टिवेशन एनर्जी है ई ए के रूप में, ना ही ई वन है ई टू है, यहाँ पर डायरेक्ट ई ए है, ठीक है। और यहाँ पर मान लो कि टेम्परेचर टी है, यहाँ पर टेम्परेचर टी डिग्री सेल्सियस या टी केल्विन टेम्परेचर लग रहा है, तो यहाँ पर डायरेक्ट ही उस केस में क्या लिखेंगे, डायरेक्ट हम के वन के टू नहीं लिखेंगे, यहाँ rate constant हमारा क्या कहलाएगा, के कहलाएगा, और के क्या हो जाएगा, तो K is equal to A into E to the power minus, अब ई वन ई टू नहीं है, अब ई ए है एक्टिवेशन एनर्जी, तो ई ए बटे आर इंटू टी, यानी कि यही हो जाएगा एक जनरल रिएक्शन के लिए जनरल Arrhenius equation, यही हमारा प्रूफ हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर ई वन ई टू हटा दिए हम, समझे बात को ना, डायरेक्ट ही हम लोग यहाँ पर काम कर दिए, ठीक है ना, के वन के टू हटा दिए, के रख लिए, यानी कि हमने रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन लिया था तो K one K two E one E two लेके चले थे। बट अगर जनरल एक सिंगल स्टेप रिएक्शन हो, हम लोग तो सिंगल स्टेप की बात करेंगे, हम लोग रिवर्सिबल की बात नहीं करेंगे। रिवर्सिबल से प्रूफ किए, लेकिन यहाँ पर आप सिंगल के लिए अप्लाई कर देंगे तो सिंगल स्टेप रिएक्शन की बात करेंगे इरिवर्सिबल के बारे में, तो वहां पर डायरेक्टली के लेंगे हम लोग और ई वन ई टू ना लेकर के डायरेक्ट एक्टिवेशन एनर्जी के रूप में ई ए ले लेंगे, तो फॉर्मूला प्रूफ हो गया K is equal to A into E to the power minus E A बटे आर टी। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका Arrhenius equation का प्रूफ खत्म हुआ, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग, ये यहां तक आपको ये मन में जो डाउट था कि ये इक्वेशन कहां से आया वो क्लियर हो गया। अब सवाल में चलते हैं कि जब टेम्परेचर चेंज करके rate constant निकालने के लिए सवाल दिया जाए तो वो Arrhenius equation से सॉल्व कैसे करेंगे, क्या इस फॉर्म में सॉल्व हो पाएगा? ई का पावर आप क्या क्या रखोगे इतना सॉल्व भी नहीं कर पाओगे, तो कैसे हम उसको सॉल्व करें। तो आइए फिर से इसको हम लोग तोड़ेंगे, फिर से चेंज करेंगे और हम यहाँ पर अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ेंगे, ठीक है, देखते ही।
तो Arrhenius equation के बाद अब हम लोग चलते हैं उनके एप्लीकेशन पर, मतलब कि अब हम लोग रिएक्शन लेने वाले हैं, उनके अंदर टेम्परेचर में चेंज करने वाले हैं और हम देखेंगे कि rate constant के पर क्या असर पड़ता है। तो टॉपिक लिए हैं इफेक्ट ऑन के, कि rate constant पर क्या इफेक्ट होगा ऑन चेंजिंग इन टेम्परेचर, जब टेम्परेचर को चेंज करेंगे। तो इसके लिए हम एक इक्वेशन ले लेते हैं कि मान लीजिए कि एक रिएक्शन में रिएक्टेंट कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में। इस रिएक्शन में जब यहाँ पर T1 टेम्परेचर हम अप्लाई किए थे तो मान लीजिए rate constant यहाँ पर K1 था, ठीक है। और सेम यहाँ पर एक रिएक्शन और ले लेते हैं हम, उसी रिएक्शन में रिएक्टेंट मान लीजिए कन्वर्ट हो रहा था प्रोडक्ट में और ये कोई दूसरा आदमी रिएक्शन करवा रहा है, उन्होंने टेम्परेचर T2 सिलेक्ट किया है और rate constant इसका K2 डेफिनेटली कुछ ना कुछ डिफरेंट rate constant आएगा। तो हमारा क्वेश्चन ये है कि अगर वो टेम्परेचर T1 लिया है तो इसका K1 rate constant है, तो T2 टेम्परेचर लेने पर rate constant का मान क्या होगा वो बताइए। यानी कि ये चार चीज़ में आपको तीन चीज़ दिया हुआ रहेगा, कोई एक चीज़ निकालने के लिए कहा जाएगा, या यूँ कह दिया जाएगा कि अगर मान लीजिए 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर अगर rate constant K है तो बताओ यहाँ पर कि कितने डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर rate constant, अ, टू के हो जाएगा या थ्री के हो जाएगा। तो यानी कि टेम्परेचर भी पूछ सकता है या rate constant भी पूछ सकता है। हमारे पास जितने अननोन टर्म्स हैं उसमें भी कोई तीन दिया हुआ रहेगा और आपको चौथा पूछ देगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर इस तरह के सवाल को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं फिर से Arrhenius equation लिखते हैं कि वी नो, हम लोग जान रहे हैं Arrhenius equation के बारे में कि K is equal to A into E to the power minus E A बटे आर टी, यही हमारा Arrhenius equation है। दोनों ही साइड अगर हम एल एन ले लेते हैं, टेकिंग नेचुरल लॉग माने L N on both sides, अगर हम दोनों साइड नेचुरल लॉग ले लेते हैं तो ये हो जाएगा L N K is equal to L N A into E to the power minus E A बटे आर टी हो जाएगा। ये फिर टूट जाएगा क्या, L N K is equal to, यहाँ पर ये एम इंटू एन के फॉर्मेट में है तो ये हो जाएगा L N A plus L N E to the power minus E A बटे आर टी। और ये फाइनली क्या होगा, L N K is equal to, यहाँ पर आप जान रहे हो कि ये माइनस ई ए बटे आर टी आ जाएगा नीचे में और एल एन ई का मान वन हो जाएगा, तो यहाँ से खाली बचेगा माइनस ई ए बटे आर टी और बाद में इधर क्या बचेगा प्लस एल एन ए, ठीक है। यहाँ से इसी टर्म का हमें यूज होने वाला है, इस टर्म को एकदम ध्यान में रख लीजिए। हालांकि Arrhenius equation के प्रूफ करते समय ये टर्म बीच में आया होगा, लेकिन फिर से इस टर्म को ले आए हैं हम और इस टर्म को आप ध्यान में रखिएगा, इसी से हम लोग आगे काम करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो ये रिएक्शन है, इस रिएक्शन के हिसाब से काम करते हैं।
यहाँ करते क्या है, हम इस रिएक्शन को लेकर के ये इक्वेशन फिट कर देते हैं और फिर इस रिएक्शन को लेकर के ये इक्वेशन फिट करते हैं। मतलब क्या, देखिए यहाँ पर मान लीजिए हम अगर पहले रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, देयरफॉर हमारे पास रिएक्शन के फर्स्ट स्टेप में यहाँ पर मान लीजिए फर्स्ट स्टेप है रिएक्शन और ये सेकेंड स्टेप है रिएक्शन, यानी कि दोनों रिएक्शन सेम है, केवल अलग अलग कंडीशन में करवाया जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ पर फ्रॉम वन से अगर देखें तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल एन के की जगह पर के वन हो जाएगा बराबर माइनस ई ए बटे आर टी वन हो जाएगा और प्लस एल एन ए हो जाएगा। इसको हम यहाँ पर इक्वेशन मान लेते हैं वन, ठीक है ना, ये इक्वेशन हो गया वन, ये तो एक नंबर दो नंबर था। और यहाँ पर देख लीजिए अगर हम फ्रॉम टू यानी सेकेंड रिएक्शन से अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा एल एन के टू बराबर माइनस ई ए बटे R T two plus L N A. इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन टू, यानी कि हम इस रिएक्शन को लेकर के ये इक्वेशन सेट कर दिए और इस रिएक्शन के जो अगले कंडीशन में हम आए तो इसको लेकर के भी हम यहाँ पर इस इक्वेशन को सेट कर दिए। अब हम देखते हैं कि क्या फ़र्क पड़ने वाला है जब टेम्परेचर हम लोग चेंज कर रहे हैं। तो इस फ़र्क को देखने के लिए हम लोग करते क्या है, इक्वेशन टू में से वन को घटा देंगे। इक्वेशन टू में जब वन को घटाइएगा तो लेफ्ट लेफ्ट में माइनस होगा और राइट राइट में माइनस होगा। तो यहाँ तक नोट कर लीजिए और करने की कोशिश करिए अपने से। इक्वेशन टू में वन को आपको घटाना है, ठीक है। तो यहाँ तक छाप लिए आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको इक्वेशन वन दिख रहा होगा और इक्वेशन टू भी दिख रहा होगा। हम कर क्या रहे हैं, इक्वेशन, इक्वेशन two minus equation one करने जा रहे हैं, ठीक है। तो टू माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये टू में है हमारे लेफ्ट साइड में एल एन के टू और यहाँ पर है L N K one is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस ई ए बटे आर टी टू और प्लस एल एन ए, ये है इक्वेशन टू में। और घटा देंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस ई ए बटे R T one plus L N A, ये है इक्वेशन वन में। अब देखो यहाँ पर ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस ये प्लस ई ए बटे आर टी वन हो जाएगा और माइनस एल एन ए हो जाएगा। तो माइनस एल एन ए और प्लस एल एन ए यहाँ पर क्या हो गया, कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पर देखो ये क्या हो जाएगा, ये L N M minus L N A के फॉर्मेट में है तो ये हो जाएगा एल एन एम बटे एन माने के टू बटे K one is equal to, यहाँ पर देखो ये चीज़ प्लस में आ जाएगा ई ए बटे आर टी वन प्लस में और माइनस में क्या है ई ए बटे R T two. तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग, तो ये हो जाएगा एल एन के टू बटे के वन, और दोनों में कॉमन क्या है यहाँ पर, ई ए बटे आर कॉमन है, इधर बचेगा one by T one minus one by यहाँ पर टी टू बचेगा। अब देख लीजिए यहाँ पर हमको तो लॉग में आंसर चाहिए, लॉग में हम लोग का वैल्यू पता होता है, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हम लॉग में एल एन को कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा two point three zero three into log K two बटे K one is equal to E A बटे R into one by T one minus one by T two. और यहाँ पर बस करना क्या है कि ये two point three zero three को उठा करके यहाँ दे देना है, तो जो हमारा इक्वेशन बन के आएगा यही इक्वेशन है कि अगर सवाल आपको दिया हुआ रहेगा कि कोई रिएक्शन 20 केल्विन टेम्परेचर पर हो रहा था तो rate constant उसका मान लो कि एक्स था, ठीक है। अब वो रिएक्शन अगर 40 केल्विन टेम्परेचर पर होगा तो उसका rate constant क्या होगा, तो हम लोग इसी फॉर्मूला को लगा करके हम लोग सॉल्व किया करेंगे, सवाल को बनाएंगे, ठीक है। तो आप लोग इस पॉइंट को यहाँ पर नोट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस पॉइंट का। तो जब अगर स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लिए होंगे तब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो यानी कि एक स्टेप और बचा हुआ है, क्या है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा हमारा log K two by K one बराबर ये हो जाएगा ई ए बटे two point three zero three into R और गुना में यहाँ पर हो जाएगा one by T one minus one by T two. ये हमारा जो फॉर्मूला तैयार हुआ, ये जो हमारा फॉर्मूला तैयार हुआ, यही फॉर्मूला आपको रिलेशन दिखाएगा, relation between temperature and rate constant K, ठीक है। यानी कि variation of rate constant with temperature. अगर आपको जानना है कि rate constant में के किस प्रकार से वेरिएशन होगा टेम्परेचर के वेरिएशन के आधार पर, तो यहाँ पर यही Arrhenius equation का यही इक्वेशन काम देगा, जिसका हम लोग न्यूमेरिकल हम लोग बनाएंगे, न्यूमेरिकल आपका वीडियो में अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये Arrhenius equation आज हम लोग सीखे। यूनिक चीज़ क्या सीखे, तो इसमें Arrhenius equation का प्रूफ सीखे, और ये चीज़ जो है Arrhenius equation की मदद से हम लोग सवाल कैसे सॉल्व करेंगे, यानी कि उसका जो एक्सटेंशन फॉर्म जो होता है वो हम लोग ये सीखे। Arrhenius equation का हम लोग जिससे न्यूमेरिकल बनाएंगे वो वाला फॉर्म यहाँ पर सीख लिए। तो प्यारे बच्चों इस चीज़ को आप लोग बार बार दो तीन बार रिवाइज कर ले अच्छे तरीके से, और तब जा कर के आप लोग का ये सिलेबस कंप्लीट होगा। और आज I hope video देखने के बाद Arrhenius equation को आप लोग अच्छी तरह से रिवाइज कर लोगे, ठीक है, और अच्छी तरह से इसको समझ लोगे। जो दिक्कत होगा वो आप लोग कमेंट में डाल सकते हो, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए एंजॉय करते रहिए और देखते रहिए। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। बाय।